नेहा कक्कड़ की बर्थडे पार्टी में जब से रोहनप्रीत को नहीं देखा गया तब से ही दोनों के डाइवोर्स न्यूज़ ज़्यादा फैली है। लेकिन अब नेहा कक्कड़ ने खुद अपनी डाइवोर्स न्यूज़ को कंफर्म कर दिया, क्योंकि नेहा कक्कड़ ने शादी के बाद अपने इंस्टाग्राम के बायो में मिसेस सिंह लिखा था, लेकिन अब नेहा कक्कड़ ने इस मिसेस सिंह को हटा दिया है। इसी से पता चलता है कि नेहा कक्कड़ ने कंफर्म कर दिया कि वो अब मिसेस सिंह नहीं है या फिर मिसेस सिंह रहना ही नहीं चाहती। वहीं पर नेहा कक्कड़ की एक्स बॉयफ्रेंड हिमांश कोहली ने अपना फर्स्ट स्टेटमेंट दिया है। नेहा और हिमांश दोनों पाँच छः साल से एक दूसरे को डेट कर रहे थे और दोनों काफ़ी क्लोज भी थे। अब नेहा के बारे में हिमांश का कहना है कि वो नेहा को इमोशनली सपोर्ट करते हैं और वो दोनों ने जो डिसीजन लिया है वो काफ़ी सोच समझ कर लिया होगा। और नेहा के बारे में उन्होंने ये कहा कि नेहा बहुत जल्दी डिसीजन ले लेती है, ऑन स्पॉट ले लेती है। तो ऐसे ही नेहा अगर रोहनप्रीत से अलग होने की डिसाइड बहुत जल्दी में किया है या फिर किसी एक बात पर किया है तो उन्हें दोबारा सोचना चाहिए, क्योंकि प्यार के लिए कुछ कॉम्प्रोमाइसेस करना पड़ते हैं। साथ ही ये भी कहना था कि नेहा बहुत शॉर्ट टेम्पर्ड भी है, तो जल्दबाजी में ना जाके अगर वो दोनों पैचअप कर लेते हैं तो बहुत अच्छा होगा। आपका इस बारे में क्या राय है हमें comment करके बताइए। Subscribe this channel for more updates.